IPL 2022 के 16वें मैच में गुजरात टाइटंस का सामना होगा पंजाब किंग्स से। आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या की कप्तानी में अब तक खेले दोनों मैच गुजरात टाइटंस की टीम जीत चुकी है। Team India के लिए अच्छी बात यह है कि ऑलराउंडर बल्लेबाज के साथ साथ हार्दिक पांड्या एक बेहतर कप्तान उभर कर सामने आ रहे हैं। क्रिकेट के जानकार मान रहे हैं कि आने वाले समय में हार्दिक पांड्या Team India की कप्तानी कर सकते हैं। दूसरी तरफ़ बॉलीवुड अभिनेत्री प्रीति जिंटा की टीम अब तक खेले कुल तीन मैचों में दो मैच जीत चुकी है। आपको बता दें कि अपने पिछले मैच में चेन्नई सुपर किंग्स जैसी मज़बूत टीम को हराने के बाद आत्मविश्वास से लबरेज पंजाब किंग्स की टीम अब गुजरात टाइटंस के खिलाफ जीत के लिए एड़ी चोटी का ज़ोर लगा देगी। दरअसल लियाम लिविंगस्टोन जैसे विश्व चैंपियन ऑलराउंडर बल्लेबाज के आने के बाद पंजाब किंग्स की टीम काफ़ी मज़बूत हो चुकी है। चेन्नई सुपर किंग्स के खिलाफ पाँच चौके और पाँच शानदार छक्के के साथ साथ गेंदबाजी में शिवम दुबे और ड्वेन ब्रावो जैसे दो दिग्गज बल्लेबाजों को आउट कर लिविंगस्टोन पंजाब किंग्स की जीत के हीरो रहे। हालाँकि देखा जाए तो पंजाब किंग्स और गुजरात टाइटंस के बीच होने वाले मैच में पंजाब किंग्स के मुकाबले गुजरात टाइटंस का पलड़ा भारी नज़र आ रहा है। आपको बता दें कि गुजरात टाइटंस के शुभमन गिल और डेविड मिलर ज़बरदस्त फॉर्म में चल रहे हैं। पिछले मैच में छह चौके और चार शानदार छक्के की मदद से चौरासी रनों की आक्रामक पारी खेलने वाले शुभमन गिल एक बार फिर पंजाब किंग्स के खिलाफ अपनी आक्रामक बल्लेबाजी का जलवा बिखेरने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। इसके अलावा खुद कप्तान हार्दिक पांड्या के साथ साथ राहुल तेवतिया जैसे घातक ऑलराउंडर बल्लेबाज हैं। आपको बता दें कि हार्दिक पांड्या और राहुल तेवतिया गुजरात टाइटंस की टीम में ऐसे ऑलराउंडर बल्लेबाज हैं जो मैदान पर टिक गए तो अकेले ही पूरी पंजाब किंग्स की टीम पर भारी पड़ेंगे।